हेलो एवरिवन आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ट्रेड रूट्स इन्ट इंडिया यानि प्राचीन भारत में जो प्रमुख बैबारिक मार्ग थे उनके बारे में हम आज के टॉपिक में रिस्ट करें किसी भी देश की आर्थिक स्रमिद्धी के लिए बैबार एक सबसे महतपूर कारक माना जाता है और भारत में प्राचीन काल से ही जो है हमें सुदूर देशों के साथ जो है बैबारिक संबंदों के बारे में हमें सुचनाय प्राप्त होती हैं जैसा कि आप जानते हैं कि सिंदू सबेता का जो अनिको प्रश्मी ACI देशों के साथ बैबारिक संबंद थे प्राचीन भारत में हमें सभी प्रकार के बैपार से संबंदित उलेख प्राप्थ होते हैं जैसा कि इनलैंड और फॉरेंड ट्राइट से संबंदित सुचनाय में प्राप्थ होती हैं जो बैपारी होते थे उन्हें समाज में एक महतवपूर जो है अस्थान प्राव्द हो था और उनकी किसी भी देश से तो समाज की अर्थवरस्था में जो है उनका एक महतवपूर जो है रोल हमें दिखलाई देता है जो बैपार होता है वो बैसिकली जो उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द जाता है और समय के साथ हमें उद्योगों में हमें अनिकों परिवर्तिन दिखलाई देते हैं उनमें विकास का क्रम हमें दिखलाई देता है और उसी के साथ हमें बैपार के लिए मुखरूफ से जो इनलेंड और फॉरिंट्रेड में भी हमें परिवर्तिन दिखलाई देते हैं उसके साथ ही साथ foreign trade के लिए मुखरुफ से overseas trade यानि कि जो समुंदरी जो बैपार है उसमें भी हमें development यानि कि विकास दिखलाई देता है भारत के समुंदरी बैपार की जो ट्राशीनथा है वो हम शिंदू सबयता तक लेकर जा सकते हैं क्योंकि हमें सिंदू सबयता के आनेको पूरा सतल से hat अनेक हैसे डॉक्याड और जो पंदरगा थे उन son पुरा तत्विक उत्खनों से साच्छ प्राप्त होते हैं इसके तरह समंद्री बैपार की निरंतरता हमें वैदिक टेक्स्ट में भी दिखलाई देती जहां पर पनी सब्द जो है आया है पनी सब्द जो है वेदों में उन ब्यक्तियों क्या गया है जो की मुखरूफ से ट्रे भारत का जो अंतर देशी और जो अंतरास्ट्री बैपार हो रहा था मुक्रूफ से अंतरास्ट्री बैकार मुक्रूफ से समंद्री मार्गों के द्वरा हो रहा था वो उसका सबसे महत्पूर जो प्रड़राम हमें दिखलाई देता है वो हमें अलग-अलग छित्रों की प्र इसक्रितियों को भी जोड़ने का काम उनके बीच सम्मंद स्थाबित करने का कारी कर रहा होता है। इसक्यत्रिक एक अस्थान से दुसरे अस्थान परवस्थों की जो एक्चेंज हो रही थी। उसके द्वारा जो है जो है देश के विविन चेत्रों में हमें एकनॉमिक यूनिटी एक आर्थिक एक्तावी हमें विक्सित होती दिखलाई देती है क्योंकि किसी पच्छिकलर किसी अस्थान पर उत्पादी तवस्थों जब दूसरे अस्थान पर जाती थी और वहां से उत् पार्णिंग जो है हमें डेवलफ होती दिखलाई देती है इची जहां पर आपको दूसरा यह है कि पौराणिक गरंतों में हमें बैपार्यों से समझ अनिकों विवना हमें प्राफ्थ होते हैं तता जो है बैपार की जो वस्तुय होती थी उनकी पूरी सूची हमें जो है प सुर्वाती दोर में जो है वो विदिशी वेपार की तूल नमें ज़्यादा महत्रपूर में दिखलाई देता है इस मैफ में आप यह जो मैफ है यह सिंदुहाटिस अभेता के सभमांधित मैफ है इसमें आप सिंदु अटी सब्वेटा के प्रसार को देख सकते हैं, कि इस प्रकार से इनका प्रसार दिखलाए देता है, और सिंदु सब्वेटा के internal trade से समंदित भी हमें, इसमें आप असानी से देख सकते हैं, कि इस प्रकार से एक पुरास्थल जो है, दूसरे पुरास्थल से Land Route तता आजवेल आज, River Route के त्रूँ जो है, वो सभी पुरास्थल एक दूसरे से Very Well Connected थे, यहाँ पर आप राकी गड़ी को देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोथल को देख सकते हैं, दौलावीरा यहाँ पर है, सुथकांगडोर यहाँ है, मोंजोद दौलावीरा यहाँ पर है, तो सभी पुरास्थल एक दूसरे से असरी मारगों एवं जल मारगों के द्वारा चुड़े होते हैं, इस मैप में सिंदु सभेता के द्वारा होने वाले पस्ची मेसिया के साथ बैपार को भी आप देख सकते किस प्रकार से यह सिंदु सभेता के जो निवासी हैं, पस्ची मेसिया यह देशों के साथ, लैंड ट्रेड रूट्स, एजवल एज़, सी ट्रेड रूट्स के तुरू बहुत ही वेल कनेक्टेड थे और इसके तरिक जो है, अफगानिस्तान और सेंटरल एसिया तक भी इनका जो है, हमें प्रभाव जो है, द दिक लाई देते हैं, इसके अतरिक हमें ऐसे भी साथ प्राप्त होते हैं, कि जो उत्पादित वस्तुए थी, वो एक अस्तान से दूसरे अस्तान पर जो है, ठ्रीड रूट्स के तुरू जो है, आसानी से जो है, वो कैरीड आउट होती थी, और उनमें हमें उनकी होती थी, उसे संबंदित हमें सुचनाया प्राप्त होती हैं, इसके तरिक जो है, जो अलग-अलग राज्च होते थे, उनके बीच भी हमें ट्रेड रिलेशन, यानि जो बैपारिक संबंद है, उनसे संबंदित हमें जो है, आनिको विवरण हमें प्राप्त होते हैं, और भ माध्यम से जो है इस्ट और वेस्ट एक दूसरे से बहुत ही आसानी से connected थे और कट कोटिल और मनी मनु ने जो है अंतरदेशी और बेदेशी बैपार के प्रकती एवा महत्व की और जो है की और जो है महत्व की और प्रकास डालते हैं और देस की आर्थिक स्रमिधी में जो है वेपार का जो है महत पूर जो है योगदान हमें दिखलाय देता है और मनु ने जो है वेपार में जो है जो है moral values की महत्ता को सुएकर की यहतयात जो है किसी भी बैपार अथवा उद्योग के लिए जो है जीवन रिखा मानी गई है और रिविद में हमें इसे संबनी दने को जो है विवरन हमें प्राफ्ट होते हैं कि उसमें ऐसा उलिक प्राफ्ट होता है कि जो विविन प्रकार के जो यात-यात के साधन है और जो बैपारिक जो मार्ग है उनकी सुरच्छा तथा उनका मेंटेनेंज राजा का प्रमुक्ष करता वे माना जाता है इसके तरिक्त हमें अने को ऐसी सुचनाएं हमें प्राफ्ट होती है जिसमें बैपारिक जो है वस्तूओं की धुलाई के लिए जो है चारियेट का प्रयोग कार्ट का प्रयोग हमें दिखलाई देता है इसके तरिक तो जो भारवाहक जानवार होते हैं जैसे कि याक गोट होर्स यानि घोड़े उत तथा हाथिया इनके प्रयोग से समय उद्रण हमें प्राफ्थ होता है इनका प्रयोग जो है अलग-अलग छेत्रों में अपनी भोगोली का आउसकता नुसार जो है इनका प्रयोग किया जाता था इस परकार से पहाड़ी छेत्रों में मुख्रू से याक और गोट का प्रयोग किया जाता था समान की धुलाई में एवां उट का प्रयोग मुख्र उसे रिगिस्तानी छित्रों में किया जाता था हॉर्स का प्रयोग मुख्र उसे मैदानी छित्र होते थे वहाँ पर और एल्फेंड का प्रयोग भी जंगली छित्रों में मुख्र उसे किया जा रहा था और प्राशीन भारत में जो है जो सड़के होती थी उनका भी हमें वर्गीकरण जो है हमें दिखलाई देता है और वो वर्गीकरण मुखिरुसे उनके प्रयोग और उनके जो डिस्टिनिशन होते थे उनके अनुसार उनका वर्गी गंड किया जाता था इसके तरीक प्राचीन भारत में यातायात के लिए नदियों का प्रियोग भी भथपूर माध्यम माना गया है इसके तरीक बैपार में होने वाले परिवर्थनों के परणाव सरूप जो है हमें सटको एवं जो बाजार हैं उनके माहतापूर परवर्थन दिखलाए दिए हैं तथा कौटिल अपने अरसास में भारती उप महादीव के आलाग अलक छित्रों में उत्पादित वस्तुओं की सूची भी प्रदान करते हैं, ये वस्तुए कृषी तथा उद्योगों के द्वारा उत्पादित वस्तुए थी और इसके द्वारा हम भारती उप महादीव में जो है जो अंतरदेशी बैपार हो रहा था उसको हम आसानी से समझ सकते हैं तथा जो मौरे काल में जो हमें ये दिखलाई देता है कि जो मौरे प्रशासन था या जो मौरे सौसकते उनका इंटर्नल ट्रेड यानि जो अंतरदेशी बैपार हो रहा था उनके उपर जो है उनक पर रहा था उनके ओपर भी हमें इनका जो है नियंत्रन दिख्लाई देता है और मुखेर उसे इस्ट और वेस्टर जो सी कोस्ट है उनके दोहरा जो है किया जा रहा था तता मौरे पेरिड में जो है ग्रीक्स जो इंडो ग्रीक्स रूलर्स के साथ इनकी जो फ्रेंड्सिक थी उसने भी भारत के बैपार को पश्मी देशों में बढ़ाने में हमें मदद कर दो बहुत गरंतों से हमें अनेको ऐसे विविन प्रकार के ऐसे लोगों के बारे में हमें सुचनाएं यानि कहानियां हमें प्राप्त होती हैं जिन से हमें उनके द्वारा एक अस्थान से दुसरे अस्थान पर र्यात्रा करने से सम्मंदित विवरण हमें प्राप्त होते हैं इसके अतरिक जो है इन ग्रन्थों में हमें उन बैक्तियों के द्वारा चिन ब्यापारिक मार्गों का प्रियोग किया गया उन से सम्मंदी तमिस विवरन हमें प्राफ्ट होते हैं communication यानि संचार जो माध्यम थे उनके बारे में हमें सुचनाय प्राफ्त होती हैं और व्यापारिक पत्थों से सम्बंदित सुचनाय प्राफ्त होती हैं पुरा तत्विक साच्चों के सहायता से हम इन ब्यापारिक मार्गों और उनके इंट्रेक्शन थे यानि एक दूसरे से जो कनेक्टिविटी थी उनको हम आसानी से उनको ट्रेस भी कर सकते हैं इसके दी है तत्विक सुचनाय प्राफ्त होती हैं पहला है उत्रपथ तत्था दूसरा है दच्नापथ इन दोनों प्रमुक बैपारिक मार्गों का एक हमें लंबा इतिहास हमें दिखलाई देता है और जो सताबदियों तक जो है इनके द्वारा भारत में एक अस्तान से दूसरे अस्तान पर जो है बैपार होता रहा उत्तरपस को जो है दग्रेट नौर्धन ट्रेड रूट भी का आ जाता है और ये उत्तरभारत का जैसा कि नाम से इस परस्ट है उत्तरभारत का सबसे प्रमुक जो है बैपारिक मार्ग था दूसरा मतपूर बात इसमें ये है कि ये मार्ग जो है भारत के भारती हुप मादीब के नौर्थ वेस्ट पोर्षन यानि कि उस्तरपस्चमी छित्र जिसको आजकल जो पुसकलावती और तस्सिला के से ये आरम होते थे और सिंदु सबिता और गंगा प्लेन से होते वे ये बेया बेंगौल में तामरलिप्ती तक जो है ये बैपारिक पत जो है आता था अस्ट्र ध्याई में भी हमें इससे सम्मंदित हमें सुचनाय प्राफ्ट होती हैं जिसमें ये कहा गया है कि उत्रापस जो है विभिन राजियों से होता हुआ गुजरता है बौद ग्रंथ विने पीटक एवब जातक ग्रंथों के आधार पर जो है उत्रापत से सम्मंदित हमें साच्छे प्राफ्ट होते हैं और उसकी साहता से हम उसके मार्ग को भी जो है असानी से ट्रेज कर सकते हैं उत्रापत के साथ हमें अने को ऐसे चोटे बैपारिक मार्गों से समंदित भी सूचनाय अप्राफ्त होती है लेकिन यहां पर यह लेकिन उत्रापत जो है दो प्रमुख भागों में यह दो प्रमुख सेक्टर में जो है विभाजित हमें दिखलाई देता है पहला है Northern sector और दूसरा है आपका Southern sector जो Northern sector है वो मुखरूफ से स्टार्ट होता था लाहौर आजकर के आज़निक पाकिस्तान के लाहौर से स्टार्ट आरंब होता था और लाहौर से जालंदर शाहरनपूर होते वे गंगा के मैदान में प्रवेश करता था तथा बिजनौर से आगे बढ़कर गोरकपूर स्रावस्ती गोरकपूर से होते वे बिहार और बंगाल तक सौधन जो सेक्टर है वो मुखरूफ से जो है लाहौर रायविंड भटिंडा तेली हर्सिनपूर कानपूर लखनो अलाबाद में कौसाम भी होते वारांट सी तकाता था और वहां से पाठले पुत्रा और राजगीरी जाता था और उसके बाद तामलिप्ती से जुड़ जाते थे इसके तरिक उत्रापत में हमें अने को ऐसे छोटे ब्यापारिक मारगों से समंदित सुचनाएं में प्राफ्थ होती है जिनको फीडर रूर्स में कहा जाता था जिनका जो प्रमुख कारे था जो जो मेंनल रिसोर्स है जो खनीच प्रदार्थ वगेरा हैं उनको एक अस्थान से दुसरे अस्थान पर जो है मूव करना ले कर जाना प्रमुख जो है रोल माना जाता था उतरापत में हमें जो सबसे जो तो महतपूर फीडर रूट हमें देखलाई देता है वो है राजस्थान की और एक जाता था रूट, दूसरा जो है क्योंकि राजस्थान विभिन प्रकार के खनीज वस्तुवों का और धातुवों का एक महतपूर सुरोथ माना जाता था, तता एकन रूट जो है वो सिंद्ध की और जाता था उत्रा उत्रा पस से निकल कर सिंद्री के हो जाता था और तीसरा जो महत्पोर जो मार्ग था वो ओडिशा के समुन्द तटवर्ती च्छत्रों की और जो है जाता था इसके अत्रिक भी हमें यानि कुछ छोटे-छोटे फीडर रूट्स के बारे में हमें सुचनाय अप्राप्त होती है जिसको हम अगले स्लाइट के मैप में हम डिस्कस करेंगे उत्रापत के मार्ग के अंतरकत हमें यह भी दिखलाई देता है कि यह जो बैपारिक मार्ग था यह लैंड कम रिवर रूट था यानि कि अस्तली मार्गों के साथ साथ जली मार्गों का भी प्रयोग उत्रापत में हमें दिखलाई देता है बहुत ग्रंतों में हमें अनिको ऐसे description यानि विवरन हमें प्राप्त होते हैं जिनमें बैपारी होते थे अपनी वस्तू के साथ गंगा के माध्यम से एक अस्तान से दुसरे अस्तान पर वस्तू को लेकर जा रहे थे इसके तरिक गंगा की जो अनिसाहयक नदियां हैं उनका भी प्रयोग जो है transportation के लिए especially trades के लिए किया जा रहा था यमुना, घागड़ा, सर्यू, इत्यादे इस मैप में आप उत्रापत के मार्ग को देख सकते हैं और जो की blue line से यहाँ पर दिखाया गया है उत्रापत मार्ग का जो आरंभ है जो सबसे आरंभ हमें वाना जाता है वो है हर्ति महादीब का North West Frontier पुषकलावती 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 की पस्चाथ जो है तस्सिला होते वे जो है यह मार्ग जो है सिंधु नदी के छेत्रों को पार करने के पस्चाथ गंगा के मैदान में प्रवेश करता है और यहाँ पर हमें दो प्रमुख मार्गों के बारे में हमने आपको बताया था कि दो भागों में उत्रापस जो है विवाजित हो जाता एक है Northern सिक्टर Northern सिक्टर को आप यहाँ पर देख सकते हैं जो की थूना हस्तिनापूर और शुरावस्ती गोरकपूर होते होई बयसाली होते होते होई पाटले पुतरह तक आता था और दूस्रा जो मार्ग है वह आपका यह मार्ग है जो की कानपूर लखनो कौसाम इसके तरीक हमें आने को feeder roots इनको हम feeder roots कहते हैं जो कि एक दूसरे से जुड़े हुए हैं ये जो मार्ग है ये राज्थान की ओर जाता था जो कि राज्थान metals and millers का एक main source था और एक मार्ग यहां से जो है सिंद्ध के छेत्रों की ओर चला जाता था और तीसरा जो मार्ग हमें दिखलाए देता है जो कि feeder root के रूप में वह है ताम लिप्ति से आके बढ़ता हुआ उडिशा के coastal region की योड जो कि green color से दिखलाए गया है ये मार्ग जो है प्रमुक्ता इसके तरीक जो northern and southern sector है वह भी आन्य छोटे-छोटे मार्गों की सहायता से ज इनके माध्यम से उत्तर भारत में बैपारिक गत्वीदियो को बढ़ावा दिया जा रहा था इसके तरीक चंद्रकेतुगड से एक मार्ग भारत के north eastern छेत्रों की और जाता था मुखिरों से असाम की और प्राग जोतिस की और जाता था और वहां से एक मार्ग चीन और दूस जाता था और पुस्कलावती से ही आगे बढ़कर जो है ये मार्ग जो है पश्मी देशों इरान और सेंटरल एश्या की और जो है प्रमुक्त वैपारिक मार्ग जो है जाते थे अस्ट्रा दयाई तथा जातक से हमें फैरी के बारे में प्राप्थ होती है जली मार्गों के त्वारा जो है जो बैपार होता था उससे सम्दी सुचना हमें प्राप्थ होती है किन्तो जो लैंड रूट था वो बहुत ही महत्वड था बहुत ग्रंतों में हमें बैपारियों के समुहों के बारे में सुचनाय प्राफ्त होती हैं जिसको कारवा कहा जाता था कारवा आफ्ट्रेडर जो कि एक अस्थान से दूस्रे अस्थान पर भैपारिक मार्गों के द्वारा जाते थे और बहुत ग्रंतों में हमें ये भी पता चलता है कि जो इसी बहुत भारे मार्गों का प्रियुक्ज के आकरते थे दशनपत दशनपत जो है इसे ग्रेट सौधन ट्रेड रूट भी कहा जाता है और इसके बारे में हमें जो सबसे प्रसम सूचना हमें दिखलाई देती है वो अरसास में इसका वो लेक प्राप्त होता है किंतु ये जो है इसका महत्व हमें आरंभिक इत्यासिक युग में ये एक भतपूर बैपारिक मार्ग के रूप में हमें दिखलाई देने लगता है मार्ख जो था गंगा के मैदान के आरंव होता था और आधुनीक और अरंगाबाजीले के पैच्छान जिसे तक जो ही जाता था यानि पाटली पुत्र से आरम होकर ये एंसीन प्रतिस्थान प्रतिस्थान का जो आदुनी की नाम है वो पैठान है जो कि औरंगबाद जिले में हैं वहां तक ये मार्ग जाता था इसके अत्रिक जो है ये तच्छुना पर जो है स्रावस्ति से भी बहुती वेल कनेक्टिड था यानि स्रावस्ति से भी ये मार्ग जो है बहुती जादा जो है ट्रेइड इन कॉमर्च के लिए यूज हो रहा था और दश्रा पर जो है पच्छिमी जो समुंद्धती जो बंद्रगा थे उनके साथ इसकी कनेक्टिविटी जो है बहुती इसके त्रिक जो है हमें बहुत घंटो रमायर महाभारत में है विद्ध के पार के साथ बैपारिक संबंद उसे संबंदी तनेक होबेड़ाइं फ्राफ्त होते हैं मुराद ग्रंतों में हमें ऐसे उलेख प्राफ्थ होते कि जो बैपारी थे वो पाटले पुत्रा और कौसांबी से ट्रवेल करते थे प्रदिस्थान के लिए और उसके लिए जिन मारगों का उन्होंने प्रयोग किया उसे इन बहुत ग्रंतों में जो है दश्णा पच्छ मार कहा गया है जो कि विंधिक के घनी जंगलों से गुजरता था इसके अत्रिक जो है सुतनिपात में हमें बावारी की कथा के बारे में हमें उलेख प्राफ्थ होता है जिसमें बावारी एक कोसल का जो है एक सिछ शकते जिन्होंने गोदावरी अश्च नदी के किनारे की जो है अस्थापना उनन कीते और वहां पर वह अपने सिस्यों को जो है असक से जो है अपने सिस्यों को महत्मा बुद्ध से मिलने के लिए जो है वो भेशते हैं और उनके सिस्यों ने जो है इसी दच्रापत मार्ग का प्रयोग किया था और वो प्रतिस्ठान उज्जैनी विलिशा होते हुए स्रावस्ती तक गहते तो सुत्रिपात में इस मार्ग को जिस मार्ग का प्रयोग इन बहुत भिच्वों ने किया था उसको जो है दशनापत कहा गया है इसके इतरिक जो फिजिसियन जो यानि की फिजिसियन जीवक थे उन्होंने भी दच्छनापत्मार्ग का प्रेग किया था अवंती जाने के लिए आप इस मैप में दच्छनापत्मार्ग को देख सकते हैं जिसे रेड कलर से यहाँ पर दर्स आये गया है और यह मार्ग मुखरूश से कौसामबी यहाँ पर इसका एक यंक्षन के रूप में हमें देख लाई देता है क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौसामबी जो है very well connected है स्रावस्ती के साथ और कौसामबी जो है कासी होते होए पाटले पुत्रा के साथ भी very well connected है यानि कि पाटले पुत्रा से कोई वेपारी सबसें पहले कौसांबी आता था और किसी को स्रावस्ति से आना है तो भी कौसांबी आता था और कौसांबी से दचिणा-पत्त का मार्ग आरंब होता था और विंदि महारास्टर के आधनिक और और अंगबार Jilin में प्रतिस्थान यानि तक यह मार्ग आता था इसके तरीक दश्रापत मार्ग जो है हमने आपको पहले बताया कि पश्मी समुंद्र के बंद्रगाहों से भी भली भाती जुड़े हुए थे और यहां पर आप देख सकते हैं भ्रेगुकच या भड़ाउच के साथ यह वेल कन अनिक्टेडे और नौर्थ की ओर नौर्थ वेस्ट की ओर यह दौर के परामुः जो है बंद्रगाहों से भी जुड़ा हुए था और पद्रृत यह सास्थान से आगे चलकर यह प्रतृत की गोधावरी नधी के किनारे शे थे सबinaireृत यह मार्ग आकर आपके यह स kend और इart सब्सक्राइक सब्सक्राइब इसमें यहा सक不知道 नगन्सेस हमें धिकलाए देट देता है विंदिक्यां जो छेत्र है वो गंगा के मैदानों खनीच-्पदारतों के महतपूर्श सोर्ष के रुप्में हमें धिकलाए देता है क्योंकि है विंदिक के छेत्र Tubman धन्गर के मैदानों को लौ अैं पॉर और विभिन प्रकार के इस्टूम्स के प्राप्ती होती ती तता अनेकों प्रकार के जो मैट्रिल्स दशनपत मार्क द्वारा विन्द के नो डशनपत के मार्क के द्वारा डिकन में भी इनको को इनका दिस्टिप्षैन हो रहा था। इसके त्रिकत बहुत गरंटों में बैपारियों के समुझ यह कारवां कहा जाता उनसे संबंदित हमें विवरण प्राफ्त होते हैं जिसमें ये कहा क्या है कि बैपारियों को जो कारवा होता था उनमें कभी-कभी तो एक हजार काट होते थे यानि एक हजार जो है बैल गाड़ियों का या घोड़ा गाड़ी का प्रयोग जो है ये कर रहे थे जिसकी साहता से वो एक जनपद से दूसरे जनपद यानि एक राज से दूसरे राज में जो है वस्तु को लीके जा रहे थे हमें यह भी विबरन प्राप्त होते हैं कि यह जो बैपारियों के करवा होते थे वो मार्ग में टोल और जो टैक्सिज है वो जिस राज में जाते थे वहांके राजा के अधिकारियों को जो है टोल और टैक्सिज जो है वो पेइड भी करते थे और जो कस्टम ओफिसल्स जि अनेकों बहुत गरंतों में हमें अनेकों ऐसे उनलेक प्राफ्त होते हैं कि जो इनमार्गों पर लुटोरों के द्वारा बैपारियों को लूटने बहुत विच्छों को लूटने से संबंदित घटनाएं पर होती थी जिनको रोकने के लिए जो है सासकों के द्वारा राजाओं के द्वारा राजभट नामक अधिकाली की नियक्ति की गए थी जिसका प्रमुख जो कारे था वो बैपारियों और उनके जो गोट्स हैं जो प्राफर्टी हैं और जो याद्री हैं उनकी सुरच्छा करना जो है जीवन की सुरच्छा करना किनारे हमें साइन बोट लगाने के भी साच्छे हमें प्राप्त होते हैं रिवेट रेड रूट्स जो नदियू के दोरा बैपार भी प्राशीन भारत में बहुती ज़्यादा प्रचलित हमें दिखलाई देता है नदियों में मुख्यरू से गंगा यमना, सर्यू, सोन, गंदक, कोशी, क्रिष्णा, तुंगमद्रा, महानदी, गोदावरी एवं कावईरी नदियों का प्रयोग जो है मुख्यरू से बैपार के लिए किया जा रहा था और ये जो प्रमुख नदिया थी, इनके किनारे जो है प्रमुख जो है बंदरगा भी, नदियों के किनारे से बंदरगा भी हमें दिखलाई पड़ते हैं इन नदियों के दौरा मुख्यरू से भारी वस्तूओं का जो है ट्रांस्पोर्टिशन किया जा रहा था मेलनी और मौरी काल में मुख्यरू से हम ये देखते हैं कि असोग के काल तक आते आते जो है चुनार से जो सैंड स्टोन पिलर जिनकी प्राफ्ती पूरे भारती महादीप में होती है असोग के द्वारा लगवाए गए स्टोन पिलर्स मुख्यरू से उनका जो ट्रांस्पोर्टिशन हुआ था वो रिवर रूट के थू ही किया गया था चुनार जो है अर्दुनिक उत्रप्रदिस के अर्दुनिक मिरजापूर जिले में इस्ति थे गंगा के किनारे इस्ति थे वहाँ से इन स्टोन पिलर्स को जो है कैरिट किया जाता था नदी रिवर रूट के द्वारा और देश के विभिखिन छित्रों में जो है नदी मारगों के साहता से उसे जो है distribute किया जाता था ट्रांस्पॉर्ट किया जाता था और इसकी प्रापती हमें दश्षृ भारत में मैसूर से लेकर जो है नॉर्थ वेस्ट फ्रांटियर छित्रों तक हमें होती है और जो नदियों के जो प्रमोख बंदरगा होते थे वो लैंड रूट के साथ जो है बहुती भली भाती वो गनेक्टेड थे पानी अपने अश्चाध्याई में विविन प्रकार के नावों यहाजों के बारे में हमें विवर्ण प्रदान करते हैं मौरियन पिरियर तक आते आते जो नाविगेशन है यानि नौ वहन जो है वो अपने चरम पर हमें दिखलाई देता है और गुप्तकाल तक आते आते हमें इसमें अतिधिक वृद्धी हमें दिखलाई देती है और गंगा जो है एक महत्पूर जो है रीवर थी जिसके द्वारा माध्यम से बैपारिक गत्वुदियों को संजा था जो इंटर्नल ट्रेड रूस थे वो जो अंतरास्टी जो पैपारिक मार्ग थे उनके साथ भली भाती वो जुड़े वे थे connected थे लिंग्ट थे और इन असली मार्गों के द्वारा जो है हमें यह दिखलाई देता है कि तस्सिला एक महत्पूर सेंटर के रूप में दिखलाई जहां से इरान और अफगानिस्तान तक जो है अनेकों जो है ट्रेड रूट जो है connected हमें दिखलाई देते हैं इन इन बैपारिक मार्गों के सहायता से मुखिर उसे raw materials जो है वो का जो है आयात किया जाता था मुखिर सिल्वर गोल्ल लापीज और जेर जैसे किमती जो है प्र आयात किया जाता था इसके तरिक जो है मैसोपोटामिया और भारत के बीच हमें लंबी दूरी की बैपारिक यात्राओं से संबंदित हमें सुचनाय प्राफ्त होती है मुखिर से भारत से जो मैसोपोटामिया को कीमती जो है लकडिया जो है भीजी जाती थी सेंटरल एसिया के साथ भी भारत का ब्यापारिक संबंध है वो हमें नौ पासाड़काल से हमें दिखलाई देने लगता है और सेंटर लेक्षिया के साथ जो ब्यापार था मुक्रू से बोलन पास यानि बोलन दर्रे के द्वारा हो रहा था जो कि उत्री अफगांस्तान में हिस्तित है और इन इन शित्रु में जो है तस्सिला और चर्शदा जो है एक प्रमुख जो है अंतराश्ति ब्यापारिक केंद्र के रूप में हमें दिखलाई देते हैं जिनकी सहायता से जो है भारत का जो है प्शमी देश्टों के साथ घनिष्ट ब्यापारिक संबंध अस्थापीत होता है मार्गों के द्वारा भारत पर अनिक आकरमण हुए थे चाहिए वो पर्सियन हो चाहिए मैसेदोनियन हो चाहिए सेंटरल एसिया के जो जन्जातियां थी उन्होंने इन्हीं वैपारिक मार्गों का प्रेव करते हुए इन्हीं बोलन पास के द्वारा भारत पर अनिक आकरमण इसके तरुक बेंगॉल से एक मार्ग मेमार चीन की ओर जाता था मेमार से मुक्रुप से सेमी प्रिस्पीस स्टोन जेट को एमपोड किया जाता था इसके तरुक प्राशीन भारत में समंदरी मार्गों का प्रेयोग भी हमें महतपोर दिखलाए देता और पाली गरंतों में हमें इन से संबंदित अने को विवरण हमें प्राप्त होते हैं अंगुतर निकाय में समुद्री वैपारियों से संबंदित उलेख प्राप्त होते हैं जिसमें यह कहा गया है कि समुद्री वैपारी जो है पच्छियों का प्रयोग करते थे समुंद्र में रास्ता खोजने के लिए इस्पेसली अस्थल को खोजने के लिए जो है पच्छियों का प्रयोग करते थे और जातक ग्रंथों में भी हमें अनिको समुंद्री यात्राओं वैपारियों के समुंद्री यात्राओं से सम्मंदीत विवरण हमें फ्राप्त होते हैं और भारत का जो है दच्छिपूरी ACI देश्वों के साथ बैपार जो है वो एतिहासी आरंबिक एतिहासी युग से जो है हमें इस्टेब्लिस होता दिखलाई देत हैं बैपार में हो रही प्रगति के प्रणास शरू जो बैपारी थे उनका सहर उनका एक अलग समू हमें विक्सित होता वह दिखलाई देता है और जो की मुखर उसे अर्बन सिंटर्स में निवास कर रहे थे और समभूता इसी कारण जो है बहुत गरंतों में वानिज्य यानि की ट्रेड को जो है सबसे महतपूर जो है बैवसायक के रूप में जो है आना गया है इस मैप में आप दच्छिड भारत के ट्रेड रूट्स इन साउथ इंडिया को देख सकते हैं कि किस प्रकार से दच्छिड भारत मुख्रूँ से तमिल नाडो और केरल का जो छेतर है किस प्रकार से अस्तली मार्गों के द्वारा जो है वेरी वेल कनेक्टट थे और सभी मार्ग मुख्रूँ से जो coastal sea ports थे हैं उनके साथ चाहे कोरकई हो चाहे कुमारी हो and sea मूचीरी हो and tindies sea port के साथ बहुती well connected हमें दिखलाई देते हैं इस map में आप भारत के प्रमुख्ष बैपारिक मार्गों को देख सकते हैं आप ने यह देखा कि यह उत्राफ़त है जिसके northern and southern sector को आप पहले से जानते हैं इसके तरीक जो rate line है वो दश्रणापत के और indicate करता है इस प्रकार से आप देखता है कि उत्रापत और दश्रणापत से हमें ऐसे अनेकों मार्गों के बारे में सुचनाय अप्राफ्त होती है कि कि इस प्रकार से दश्रणापत जो है सिंद्र के छेत्रों से होता हुआ के लिए अनेकुटेट था वही उत्रपत भी जो है अ ऐफगनिस पाकिस्तान और अफगानिस्तान की इन शितरों के साथ जो है बहुत ही वेल कनेक्टेड हमें देखलाई देता है इस के तरीक उत्रपत में जो है चंद्रकितू गड़ से एक मार्ग जो है बेबारिक मार्ग असम के शित्रों के और जाता था और असम से जो है एक मार्ग चीन और दूसरा मार्ग जो है मेहमार के और थाटोन के और जाता था और यही से पुस्कलावती से जो है सेंडल एसिया तता इरान की और जाने के लिए इंटरनेशनल ट्रेड रूट्स हमें जुड़े हुए थे और जो एंसिन सिल्क रूट था वो चीन से होते वे इन मार्गों के द्वारा चीन से होते वे पुस्कलावती में आकर मिलता था चीन से भारत इस मैप में आप मेजर ट्रेड स्वारी मेजर रूट्स कनेक्टिंग एस्या ये रोपन अफरिका को आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो है पुस्कलावती जैसा हमने आपको पहले बताये कि पुस्कलावती जो है सिल्क और पर्शिया एरान और वेस्ट एसिया जाने के लिए ट्रेड रूट्स वेल डेवलफ हमें दिखलाई देते हैं और चीन जाने के लिए मुक्रूप से हमें दो ब्यापारिक मारग हमें दिखलाई देते हैं और इन ब्यापारिक मारगों का प्रयोग जो है हमने आपको पहले भी बताया कि जो सेंटरल एशिया और वेस्ट की ओर से होने वाले जिते भी इन्वेजन थे इन्हीं मारगों का प्रयोग जो है आकमरकारियों ने भी भारत पर आकमर करने के लिए किया था इसके साथी साथ जो प्रभुक्टूचीनी यातरी बहुत यातरी भारत आये उन्होंने भी इनी सिल्क रूट के द्वारा भारत की यातरा की थी और इस मैप में आप देख सकते हैं कि किस परकार से भारत का जो कोस्टरल छेतर है जो समुन्दर्टी छेतर है वो बेया बेंगॉल में किस परकार से साथ इसएसिया के देशों के साथ connected हमें दिखलाए देता और यहां से चीकी और भारत का समुंदरी बैपार हमें दिखलाए देता है वेस्टन कोस्ट से मोकिरों से जो है सिंट वेस्ट एसिया के देशों के साथ साथ इजिप्ट और यूरूप ग्रीस और यूनान के साथ हमें बैपार को हम जकते हैं और अफ्रिका नॉर्डन अफ्रिका के साथ भी इनका बैपार जो है वेल कनेक्टेड हमें दिखलाए देता है इस मैप में आप फायान के ट्रेट ट्रेवल रूट को देख सकते हैं किस परकार से फायान ने जो है उसी सिल्क रूट का प्रयोग बैपारिक मार का प्रयोग भारत आने के लिए किया था और यहाँ पर वो तस्सिला आने के पर शाथ वो इसी उत्रापत मार का प्रयोग करता है कि मार की सहायता से भारत के अने को बहुत अस्तलों का वो यात्रा करता है तामरलिक्ती से वो शिरलंका और शिरलंका से पलेंबंग जावा और जावा से वापस समुद्री मार के द्वारा जो है वो चीन चला जाता है तरहिं स्ट्रकार सान्य में देखते हैं कि जो बहुत भिच्छों हैं वह चाहे अस्थली हो चाहे जल हो समंध्री मार्गों वह वैपारिक मार्गों को ही फॉलो करते हैं और ये जो मैप है वो वेंसॉंग का यात्रा मारग था और वेंसॉंग भी भारत यात्रा कहरने के लिए इस रेड लाइन में आप देख सकते हैं कि सिल्क रूट का वो का उपियोग करता हूँ स्रिल क्लूट के माध्यम से भारत के पश्मी उत्रच चत्रों में आता है और यहां से तशिला होता हुआ वो पुना उत्राबत मारग का प्रियोग करता है और लगभग समपूर भारत की यात्रा करता है इन वेवारिक मारगों की सायता से और सुदूर दश्खडी में वो kadhipuram, पललो के सासन काहल में kadhipuram तक आता है और महरास्टर के चेत्टर में पुलकेशिन के देश की यात्रा करता है तत्ता गुजरात के चेत्रों की यात्रा करता है वो वापस वो पुनर वैपारिक मारगो के साहता से नीले नाइस आप देख सकते हैं कि बैपारिक मारू की सहायता से वो वापस अपने देश जो है लैंड रूट का प्रयोग करते हैं वो अपने देश जो है चागान जो है वो वापस जाता है Thank you very much